हेलो स्टूडेंट, चलिए आज हम लोग पढ़ते हैं PARTS OF SPEECH, भाषा के प्रकार। ठीक है, इसी में हम लोग जितने भी बोलचाल की भाषा में जो कुछ बोलते हैं वो PARTS OF SPEECH है। ठीक है, तो हम लोग जो भी स्टार्ट करते हैं कुछ भी बोलना, तो वो सबसे पहले आता है वर्ड। ओके, तो एक combination of letters that is meaningful and pleasing to the ear is a word. कहता है शब्दों का, लेटर का कॉम्बिनेशन और जिसका कोई एक वास्तविक अर्थ निकले और हमें सुनने में अच्छा लगे, वो क्या है, एक वर्ड है। According to their function in a sentence all the words of English language are divided into 8 groups and these are called parts of speech. तो हम इंग्लिश में लैंग्वेज को हम लोग डिवाइड करते हैं, इंग्लिश में हम जो भी सेंटेंस बनाते हैं और उसमें जो वर्ड्स होते हैं, तो इंग्लिश लैंग्वेज जो होता है उसको हम लोग 8 पार्ट्स में डिवाइड कर स्टडी करते हैं और जिसके अंतर्गत इसको स्टडी करते हैं उसे हम कहते हैं PARTS OF SPEECH। Okay, तो ये PARTS OF SPEECH जो है वो कितने हैं, 8 हैं। कितने हैं, 8 हैं। देखिए आगे, kinds of parts of speech, parts of speech के प्रकार, ये रहा आपका 8 parts. Okay, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction and interjection. अब ये जो 8 पार्ट्स हैं, सबसे पहले तो हम वन बाय वन सबों को देखेंगे कि आखिर ये है क्या, एकदम सिंपल वे में, सिर्फ डिफिनेशन के साथ और एग्जाम्पल के साथ। इसके डिटेल में हम लोग अभी नहीं जाएंगे। ये kinds of parts of speech जो हैं 8 हैं, जैसे नाउन हुआ, what is noun हम लोग देख लेंगे, प्रोनाउन हुआ, what is pronoun and its example, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction and interjection. इसके पार्ट्स पर भी हम नहीं जाएंगे। जैसे नाउन, नाउन को हम लोग 5 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, वो सब अभी हम लोग नहीं जाएंगे, फिर उसको हम वन बाय वन अलग से उसका हम वीडियो बनाएंगे। ओके, ये है आपका kinds of parts of speech और ये जो 8 पार्ट्स हैं सबों को समझेंगे कि आखिर ये है क्या। ओके, एट फर्स्ट नाउन। तो नाउन तो आप लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, नहीं? तो the noun is a word which denotes a person, living being, a place, a thing and an idea. कहता है कि नाउन जो है वो कि, किसको दर्शाता है, किसी भी व्यक्ति को दर्शाता है, किसी भी जीवित वस्तुओं को या किसी भी स्थान को, किसी भी वस्तुओं को रिप्रेजेंट करता है, उसे हम क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। ठीक है, तो जैसे कि एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, Ram is a good boy. तो इसमें क्या है, ये राम जो है ये क्या हो गया आपका, नाउन हो गया, नहीं?
तो इसमें कुछ नाउन देखिए, किसी भी चीज़ के नाम को, जैसे हुआ पटना हुआ, दिल्ली हुआ, बॉम्बे हुआ, ये सब क्या हुआ, नाम है, तो इसको हम लोग नाउन में ले आए। काउ, गोल्ड, आर्मी, ये सब क्या है, नाउन्स हैं। ओके, अब सेकेंड में आता है हमारा क्या, प्रोनाउन। ठीक है, तो प्रोनाउन मतलब सर्वनाम। हिंदी में नाउन को हम लोग क्या कहे, संज्ञा कहे, और प्रोनाउन को क्या कहते हैं हम लोग, सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार हम इसके डिफिनेशन को देखते हैं। तो a pronoun is a word. Pronoun क्या है, वह वर्ड है which is used instead of noun, जिसको हम लोग क्या करते हैं, किसके बदले में, संज्ञा के बदले में जिसका प्रयोग करते हैं, मतलब जिसका प्रयोग हम नाउन के बदले में करते हैं उसे हम क्या करते हैं, प्रोनाउन कहते हैं। नहीं, बहुत सारे ऐसे हैं वर्ड्स हैं जिसको हम लोग किसके बदले यूज करते हैं, तो संज्ञा के बदले करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, प्रोनाउन कहते हैं। ओके, तो प्रोनाउन क्या क्या हो गए, जैसे I, we, you, he, she, it, ये सब क्या है, प्रोनाउन है। लेकिन इसको हम लोग आगे देखते हैं। ठीक है, चलिए, जैसे क्या हुआ, Ravi is a boy, Ravi क्या है, एक लड़का है। He reads in a class eight, और वो किसमें पढ़ता है, क्लास एट में पढ़ता है। ठीक है, तो रवि क्या है, एक लड़का है और वो क्लास एट में पढ़ता है। तो इसमें देखिए, ये रवि तो हम जान रहे हैं क्या है, नाउन है, लेकिन अब ध्यान दीजिए, Ravi is a boy, Ravi एक लड़का है, he reads in a class eight, वो क्लास एट में पढ़ता है, वह क्लास एट में पढ़ता है। तो यहाँ ही, ही जो देख रहे हैं हम, वो किसके लिए आया है, रवि के लिए आया है, मतलब इंस्टीड ऑफ रवि, रवि के स्थान पर आया है, इसलिए ये ही क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया। यहाँ देखिए, the word Ravi is noun, Ravi क्या है, ये नाउन है। इन द सेकेंड सेंटेंस, दूसरे वाक्य में Ravi is replaced by the word he, तो यहाँ पर रवि को रिप्लेस क्या किया गया है, ही के द्वारा, hence he is known as pronoun, इसलिए यहाँ पर ही क्या हो गया, प्रोनाउन हो गया। ऐसे भी हम कह सकते हैं Ravi is a boy, Ravi reads in a class eight, लेकिन ये सुनने में अच्छा नहीं लगता है, ये ग्रामेटिकली सही नहीं है, इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं, Ravi is a boy, he reads in a class eight, Ravi एक लड़का है, वह क्लास एट में पढ़ता है। तो रवि हो गया नाउन और ठीक उसके बदले में जो यहाँ पर ही आया वो हो गया प्रोनाउन। अब कुछ प्रोनाउंस को हम लोग देख लेते हैं, I, we, you, she, they, it, ये सब क्या है, कुछ प्रोनाउंस हैं। ओके, अब हम लोग पढ़ते हैं थर्ड। थर्ड में क्या आ गया आपका, देखिए एडजेक्टिव। अब एडजेक्टिव को हम लोग हिंदी में विशेषण कहते हैं। ठीक है, समझ लीजिए, सुन लीजिए, क्या लगा है, सुनने में कोई नुकसान तो है ही नहीं।
एडजेक्टिव जो है उसका हिंदी क्या होता है? विशेषण। और जैसे कि इसका सबसे पहले हम लोग डिफिनेशन देखते हैं। The word which is used with a noun और pronoun to add something to its meaning is called the adjective. कहता है कि the word which is used, वह शब्द जिसको, जिसका उपयोग किसमें होता है, नाउन और प्रोनाउन में हम उसको जोड़कर करते हैं और जो उसके मीनिंग में कुछ बदलाव ला देता है उसे हम क्या कहते हैं? एडजेक्टिव कहते हैं। ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। जैसे पीकॉक is a bird, हम कह सकते हैं ना peacock is a bird, peacock क्या है? एक बर्ड है। लेकिन यहाँ क्या दिए है देखिए, peacock is a beautiful bird. यहां पर देखिए बर्ड क्या है? ये नाउन है, नहीं चिड़िया, लेकिन उसकी सुंदरता को देखिए यहां बता रहा है। Peacock is a beautiful bird, peacock जो है वो खूबसूरत पक्षी है। तो यहीं पर क्या हुआ, वो उसमें देखिए बर्ड की सुंदरता को बढ़ा दिया, इसमें क्या हुआ, एडिंग हुआ ये वर्ड। तो in this sentence word beautiful is an adjective. तो ये ब्यूटीफुल जो हुआ वो क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। जैसे कि खाली ब्यूटीफुल नहीं, और हम लोग बोल सकते हैं जैसे गुड, जैसे हम बोलते हैं Ram is a good boy, Ram is a boy, ठीक है, लेकिन Ram is a good boy उस पर कुछ विशेषता बतला रहा है वो उसको, नहीं तो कुछ विशेषता जो कुछ विशेष चीज को बतला देता है उसी को हम लोग क्या कर देते हैं, एडजेक्टिव कर देते हैं। इसमें और कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग ले लेते हैं। देखिए यहाँ दिया हुआ है आपका, लिख दिए हैं हम अभी सम एडजेक्टिव्स। और क्या क्या है, कॉस्टली, नहीं तो फिर फास्ट, ब्यूटीफुल, हैंडसम, स्वीट, ये सब क्या है, एडजेक्टिव्स हैं। ओके, अब फोर में हम लोग पढ़ते हैं वर्ब के बारे में। ठीक है, फोर आता है क्या, वर्ब। वर्ब को हिंदी में क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। तो ये वर्ब जो क्या हुआ, the word which indicates an action, state और पोजीशन is called the verb. नहीं तो वर्ब जो होता है वो इंडिकेट करता है किसी भी शब्द के, किसी भी स्टेट के एक्शन को, उसके एक्शन को दर्शाता है। नहीं, जैसे कि मान लिया जाए ही ड्राइव्स ए कार, यहां एक्शन क्या हो रहा है, ड्राइविंग हो रहा है। ही ड्राइव्स ए कार, वह कार चला रहा है। नहीं, in this sentence drives, drive जो हुआ वो क्या हो गया, वर्ब हो गया। नहीं, जैसे कि आप लोग घर, घर में तो बहुत सारे काम करते हैं। जैसे क्या हुआ, जितना भी हम लोग देखते हैं आना जाना खाना पीना, नहीं, ईट प्ले गो स्लीप, ये सब क्या है, सब के सब वर्ब्स हैं। नहीं तो इसमें क्या हुआ, आगे देख लीजिए, सब वर्ब जहां दिए हैं, रीड हुआ, बार्क हुआ, ड्राइव हुआ, रीड हुआ, एक्सेट्रा, ये सभी क्या हैं, वर्ब्स हैं। अब आगे आता है आपका फाइव में एडवर्ब।
एडवर्ब जो हुआ वो क्या हुआ देखिए, adverb is a word which modifies the meaning of a verb. ये क्या करता है, वर्ब के मीनिंग को मॉडिफाइज कर देता है, एन एडजेक्टिव को भी और यहाँ तक कि एडवर्ब को भी, अनदर एडवर्ब को भी वो क्या करता है, मॉडिफाइड कर देता है। उसे हम क्या कहेंगे, एडवर्ब कहेंगे। एडवर्ब जो है, जैसे कि देखिए एग्जाम्पल से हम लोग देखते हैं, जैसे ही रन्स वेरी फास्ट, ठीक है, तो वह दौड़ता है, ही रन्स वेरी फास्ट या ही रन्स फास्ट, ठीक है, या ही रन्स फास्टली, वो तेज दौड़ता है। तो यहाँ पर तेज अगर आता तो वो हम समझ जाते कि वो एडजेक्टिव है, लेकिन एडजेक्टिव की भी विशेषता को बतला रहा है ये, इसीलिए ये, ये क्या हुआ, एडवर्ब हुआ, ही रन्स वेरी फास्ट। तो यहाँ पर जो हम यहाँ देख रहे हैं वेरी, ये वेरी जो है वो क्या है, एडवर्ब है। In this sentence very is an adverb. ये वेरी जो हो गया वो एडवर्ब हो गया। क्या क्या वेरी हुआ देखिए यहाँ पर, वेरी हुआ, वेल हुआ, ऑल हुआ, क्विकली हुआ, ये सब सब के सब क्या हैं, एडवर्ब हैं। नहीं, अब आगे हम लोग देखते हैं क्या आता है, noun, pronoun, adjective, verb. Adverb के बाद हम लोग क्या देखते हैं, प्रीपोजिशन देखते हैं। क्या आता है इसके बाद, प्रीपोजिशन आता है। प्रीपोजिशन को हम लोग संबोधक कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम लोग, संबोधन कहते हैं, ठीक है। प्रीपोजिशन ये क्या अव्यय है, संबोधक अव्यय, ठीक है। तो इसका हम लोग पहले डिफिनेशन देखते हैं। The word which is used before a noun, वह शब्द जिसका प्रयोग हम क्या करते हैं, नाउन के ठीक पहले करते हैं, और ए प्रोनाउन, या नहीं तो प्रोनाउन के ठीक पहले करते हैं। And shows its relation with another word, और वे दूसरे शब्दों के साथ अपने संबंध को दर्शाता है इन सेंटेंस में, ठीक है, इज कॉल्ड द प्रीपोजिशन. देखिए क्या हुआ, the word which is used before a noun और a pronoun and shows its relation with another word is a sentence is called the preposition. देखिए एग्जाम्पल में आपको अच्छी तरह समझाते हैं इसमें। और the cat is on the table, ध्यान दीजिएगा कैट कहाँ है, ऑन द टेबल, टेबल के ऊपर, ठीक है। यहाँ देखिए घर में कैट है, कहाँ है कुछ पता नहीं है, लेकिन यहाँ स्पष्ट कर रहा है क्या है, टेबल के पास तो है, लेकिन कहाँ है, ऑन द टेबल. या फिर हम लिख सकते हैं the cat is under the table लिख सकते हैं हम लोग। तो ये जो ऑन है, जो संबंध बता रहा है कैट और टेबल के बीच में, वो क्या है, ऑन है। ये ऑन जो हो गया, in this sentence on is a preposition, इसमें क्या है, ऑन क्या हो गया आपका, प्रीपोजिशन हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें कुछ प्रीपोजिशन क्या है, इन हो गया, एन हो गया, टू, अप, फॉर, फ्रॉम, ये सब क्या है आपका प्रीपोजिशन हुआ। हालांकि ये सिंपल में बता रहे हैं आप लोगों को, लेकिन और बहुत सारे प्रीपोजिशंस हैं, ओके। उसको हम लोग जब प्रीपोजिशन सेपरेटली अलग से पढ़ेंगे उसमें आपको डिटेल से हम बतलाएंगे। अब नेक्स्ट आता है आपका इंटरजेक्शन, ओके।
देखिए इंटरजेक्शन जो होता है, सॉरी, उसके बाद कंजक्शन, प्रीपोजिशन के बाद कंजक्शन आता है, ठीक है। तो कंजक्शन का हिंदी हुआ संयोजक, ठीक है। तो इसमें क्या होता है देखिए, conjunction is a word which joins sentences and links word, word, phrases and clause. तो कंजक्शन जो करता है वो क्या करता है, दो सेंटेंस को क्या करता है, जोड़ने का काम करता है। नहीं, जैसे कि हम कोई भी चीज़ जोड़ते हैं ना, गांठ देकर जोड़ते हैं कि नहीं, तो कुछ भी चीज़ जोड़ते हैं वहाँ पर गांठ लगता है, गांठ देना पड़ता है उसको हमको, तो वही गांठ जो है वही हुआ कंजक्शन। अब दो सेंटेंस को, जैसे Ram is a boy but Sita is a girl, यहां ध्यान दीजिए हम किसका यूज कर दिए, बट का यूज कर दिए। दो सेंटेंस हम ले लेते हैं, मान लीजिए राम इज ए बॉय और एक ले लेते हैं सीता इज ए गर्ल, ठीक है। अब दोनों सेंटेंस अलग-अलग है, लेकिन दोनों को हमको जोड़ना है, तो क्या कर देंगे, Ram is a boy but Sita is a girl. नहीं, Ram is a student but Mohan is a farmer. तो बट यहां क्या किया, दोनों को कनेक्ट कर दिया, दोनों वाक्य को जोड़ दिया, यहां पर बट क्या हो गया, कंजक्शन हो गया। देखिए आपको और अलग एग्जांपल हम देते हैं यहां पर, जैसे a car and a motorcycle are my immediate needs, मतलब एक कार और मोटरसाइकिल जो है हमारी अत्यावश्यक जरूरत है अभी, ठीक है। इन दिस सेंटेंस, इस सेंटेंस में टू नाउन्स, क्या क्या, कार एंड मोटरसाइकिल। देखिए कार और मोटरसाइकिल को जोड़ दिया गया, नहीं, joint by the word and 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 is a conjunction. तो यहां पर वर्ड को जो जोड़े हम एंड से जोड़े, so and is a conjunction, इसलिए यहां पर एंड क्या हो गया, कंजक्शन हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कंजक्शन क्या क्या है। देखिए जैसे एंड है, बट है, येट है, ऑल्सो है, नॉर है, एक्सेट्रा है, ये सब है। इसके बारे में फिर डिटेल से हम लोग पढ़ेंगे जब कंजक्शन को हम लोग अलग से सेपरेटली पढ़ेंगे। ओके, अब आता है आपका क्या, इंट्रोडक्शन, ये इंटरजेक्शन। एट में क्या आ गया आपका, इंटरजेक्शन आ गया, ठीक है। इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं विस्मयादि बोधक, ठीक है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो कि हमारे मुंह से अचानक निकल जाता है, मतलब कि आप कोई निश्चित जरूरी नहीं है कि आप एकदम मन में सोच कर ही उस शब्द को बोल सकते हैं, या फिर कभी हम क्या करते हैं, आश्चर्य दिखलाते हैं, आश्चर्य अपने आप को आश्चर्यचकित दिखाते हैं, नहीं तो यह फीलिंग हमको होता है, आश्चर्यजनक फीलिंग होता है, उस परिस्थिति को हम लोग क्या करते हैं, इंटरजेक्शन करते हैं। नहीं, जैसे कि मान लिया जाए कि आप जा रहे हैं कहीं पर, रास्ते पे जा रहे हैं, खाली पैर है, चप्पल नहीं पहने हुए हैं, ठीक है, ना ही जूता पहने हुए हैं, और चले और अचानक एक कांटा आपके पैर में चुभ गया, आप क्या बोलते हैं? आह कहते हैं ना। तो क्या आप सोच लेते हैं पहले कि नहीं कांटा मेरे पैर में गड़ा है, अब हमको आह बोलना है? नहीं, ये आपके मन से, आपके अंतर मन से अपने आप ये बात निकल आती है, ओह आह। नहीं, इसे a word which is added to a sentence to express emotional feeling. कभी-कभी इमोशनल फीलिंग भी हो जाता है, उसको हम लोग भी क्या कहते हैं, इंटरजेक्शन कहते हैं। कुछ शब्द जो होते हैं वो अपने आप निकल जाते हैं और कुछ हम एक्सप्रेस करते हैं किसलिए, इमोशनल फीलिंग के द्वारा अचानक इसको हम लोग बो, बोल देते हैं। जैसे क्या हुआ, मान लिया जाए, ओह what a beautiful garden, ओह कितना सुंदर गार्डन है। जब हम कहीं गए और अचानक आश्चर्यजनक चीज दिख गया, ओह कितना सुंदर गार्डन है, कहते हैं ना। तो यहां पर ये ओह क्या हो गया, आपका इंटरजेक्शन हो गया। वैसे जिसे आह बोले आप कांटा चुभने के बाद, वो भी क्या हो गया, इंटरजेक्शन हो गया। ठीक है, तो in this sentence oh what a beautiful garden, इसमें ओह जो है वो इंटरजेक्शन है। इस प्रकार क्या हुआ, ओह हे वेल, ये सब जो है यूज करते हैं हम लोग किसमें, इंटरजेक्शन में यूज होता है ये सब। ये सब शब्द क्या है, इंटरजेक्शन है। तो ये हुए आपके आठ PARTS OF SPEECH. इसको आप अच्छी तरह से समझ लीजिए, सिर्फ समझना है, याद कुछ नहीं करना है इसमें, सिर्फ समझ लीजिए। नाम से ही नाउन, बचपन से ही आप पढ़ते आ रहे हैं नाउन, संज्ञा। क्या हुआ, किसी वस्तु, स्थान या किसी चीज के नाम को संज्ञा कहते हैं। दूसरा सर्वनाम, संज्ञा के बदले में नहीं, सर्वनाम मतलब प्रोनाउन। प्रोनाउन क्या हो गया, the word which comes instead of noun, वह शब्द जो नाउन के बदले में आता है। नहीं, तो इस तरह से आप धीरे धीरे अपने से समझ लीजिए। अब अचानक निकालिए आप एक वर्ड, मान लिया जाए कि आपको प्रीपोजिशन, अब सोचिए कि प्रीपोजिशन क्या हुआ, वो क्या बता रहा है, रिलेशन बता रहा है, नहीं। फिर हम अचानक मन में सोचिए कि ठीक है, हम देखते हैं एडवर्ब क्या है। तो एडवर्ब क्या है, जो क्या करता है कि विशेषण की विशेषता को भी बतलाता है, मतलब जो कि एडजेक्टिव की भी विशेषता को बतलाता है, वर्ब की भी विशेषता को बतलाता है। एक सेंटेंस बना लीजिए, Ram is a good boy. तो राम क्या हो गया, नाउन हो गया। इज क्या हो गया, वर्ब हो गया। गुड क्या हो गया, आपका एडजेक्टिव हो गया, नहीं। और वहीं पर बोल दें वेरी गुड बॉय, तो वो एडजेक्टिव की भी विशेषता को बतला रहा है, मतलब वो एडवर्ब हो गया। तो इस तरह से आप पाँच छः बार इसको ढंग से समझिए, और नहीं होता है इसको नोट कर लीजिए और बार बार पढ़िए। और क्योंकि तो इसका यूज़ आपको पूरे हमेशा इंग्लिश में आते रहेगा, इसके बिना इंग्लिश को हम लोग इमेजिन नहीं कर सकते हैं, इंग्लिश के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं। ओके, ये आपका क्लास हुआ। अब आप इसको अच्छी तरह से तैयारी अपना कीजिएगा, पढ़िएगा, ठीक है।